Hello guys, welcome to my channel tarot and you. This is Manisha. Friends, आज मैं आप लोगों के लिए रीडिंग करने वाली हूँ। अगर आप सिंगल हैं और मेरी ये वीडियो देख रहे हैं और चाहते हैं कि मैं बताऊँ आपको कि क्या आपकी लाइफ में नया पर्सन आएगा या नहीं, तो ये रीडिंग बिल्कुल आपके लिए होने वाली है। किसी ने सजेस्ट किया था मैं टॉपिक, इस टॉपिक के ऊपर रीडिंग बनाऊं। अगर आप सिंगल हैं या किसी नए पर्सन का इंतज़ार कर रहे हैं अपनी लाइफ में, किसी क्रश के बारे में सोच रहे हैं, आप देख सकते हैं मेरी ये वीडियो। वो आपका न्यू पर्सन जो होगा, किस तरह से रिलेशनशिप आपके उनके साथ रहेंगे, वो आपके Soulmate होंगे, क्या होगा, क्या होंगी उनकी क्वालिटीज़ और टाइम फ्रेम ज़रूर मैं बताऊंगी कि कब तक आपको ये न्यू पर्सन मिलेंगे आपकी लाइफ में। तो अगर आपको इस तरह के टॉपिक पसंद है, आपको क्या करना है, हमेशा की तरह ही मेरी वीडियो को लाइक करना है। चलिए अभी मैं आपको बताती हूँ सबसे पहले कि क्या आपकी लाइफ में न्यू पर्सन आ रहे हैं, क्या आपकी लाइफ में न्यू पर्सन आ रहे हैं या नहीं। ठीक है, जो भी मैसेज होगा मैं आपके सामने ही निकाल के बताऊंगी। वेरी गुड, यहाँ पे मुझे ये कार्ड नज़र आ रहा है, किंग ऑफ वॉन्ड्स। काफ़ी अट्रैक्टिव लगते हो आप इस पर्सन को, जो भी ये पर्सन आपकी लाइफ में आने वाला है। और मुझे ज़्यादा दूरी नज़र नहीं आ रही है, एक किंग है, मेल फिगर मुझे नज़र आ रहे हैं बहुत से। यहाँ पे फीमेल ही मेरी ये वीडियो देखते हैं, तो डेफिनेटली मुझे एनर्जी भी ज़्यादातर वैसी ही पिक होती है। आज मुझे नज़र आ रहा है कि हाँ, एक किंग एक किसी क्वीन को तो मिलने वाला है, अब जिसके लिए भी इंतज़ार कर रहे हैं। काफ़ी काइंड होगा, अट्रैक्टिव होगा और आपको भी अच्छा लगेगा। इनका फिज़िकल अपीयरेंस भी मैं बोलूँ तो काफ़ी अट्रैक्टिव है, गुड लुकिंग है ये पर्सन आपकी लाइफ में जो आने वाले हैं। और लॉन्ग डिस्टेंस भी यहाँ पे मैं कहूँगी कि मुझे नज़र आता है, लॉन्ग डिस्टेंस रहेगा। और हाइट में मुझे टॉल नज़र आते हैं ये पर्सन, जो भी आपकी लाइफ में न्यू पर्सन आने वाले हैं, जिनके बारे में भी आप सोच रहे हैं, कोई जिम ज्वाइन किया हो इन्होंने, तो मुझे ऐसा भी नज़र आता है कि हाँ, ये एक्सरसाइज वगैरह करते हैं, अपनी लुक्स के ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान देते हैं, इनको अच्छे-अच्छे कपड़े पहनना बहुत पसंद है, जो भी आपकी लाइफ में पर्सन आने वाले हैं। और काफ़ी स्टेबल जॉब भी होगी इनकी, काफ़ी रिस्पेक्ट होगी सोशल में, मुझे ऐसा नज़र आता है। सोसाइटी में सोशली डेफिनेटली ये मुझे नज़र आते हैं कि काफ़ी क्राउड इनके आसपास रहता है, काफ़ी चार्मिंग है, क्योंकि काफ़ी लोग इनकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं इनकी पर्सनैलिटी को देख के। और मैं बोलूँ इनका हार्ट चक्रा की बात करूँ तो हाँ, मुझे वो भी साइन मिल रहा है। दिल के बहुत अच्छे, काइंड, मैंने क्योंकि पहले ही बोल दिया था आपको, और ऑनेस्ट होंगे आपके साथ, लॉयल पर्सन होंगे ये, जिसके बारे में भी देख रही हूँ। एक्चुअली मुझे मैसेज आते जा रहे हैं तो वही सब मैसेज मैं आपको देती जा रही हूँ।
बट मैं एक चीज़ और बताऊंगी कि आप ये जो पर्सन है ना आपकी लाइफ में आने वाले हैं, इनके पीछे बहुत से लोग लगे हुए हैं, बहुत सी लड़कियां इनको पहले से पसंद करती हैं, तो ऐसी मुझे पर्सनैलिटी नज़र आते हैं। तो आपको थोड़ा सा इन, इनको रखना पड़ेगा लोगों से बचा के <laughs> क्योंकि काफ़ी लोगों को ये बहुत जल्दी अट्रैक्ट कर लेते हैं अपनी तरफ। ऐसे किसी पर्सन की एंट्री आपकी लाइफ में होने वाली है। और चेक करते हैं, पहले सवाल का जवाब तो यस ही निकला है, न्यू पर्सन आके ही रहेगा। जो लोग भी वेट कर रहे हैं, पर्सनैलिटी मैंने बता दी है आपको, क्वालिटीज़ भी मैंने बता ही दी हैं, जो कि मैंने इस रीडिंग में टॉपिक लेना ही था। डेफिनेटली आपके Soulmate रहेंगे। वाओ, क्वीन ऑफ कप, जोड़ी बहुत अच्छी है आप दोनों की। आप भी देखिए काफ़ी मुझे लविंग दिखती हैं, केयरिंग दिखती हैं। आप में से काफ़ी सिंगल मदर भी हो सकती हैं जो वेट कर रही हैं सेकंड मैरिज का। तो देखिए आपके लिए भी ये प्रपोजल है कि आ, ऐसे लोगों की भी शादी होने के बहुत चांस है। एक नया पर्सन आपकी लाइफ में आने वाला है, जो अनमैरिड है उनके लिए भी सेम मैसेज है। यहाँ पे मुझे सिंगल मदर की भी फील हुई है प्रेजेंस इस रीडिंग में। ये होकर ही रहेगा जो मैंने बोला है आपके लिए, ये न्यू पर्सन आके ही रहेगा। ये आपको गॉड गिफ्ट मिल रहा है आपके। मैं यहाँ पे बोलूँगी कि अच्छे अगर आपने कोई कर्म किए हैं ना, उसका फल यूनिवर्स, आपके गॉड, आपके गाइड आपको देने वाले हैं। ये होकर ही रहेगा, इसको टाला नहीं जा सकता और ये बहुत जल्दी भी होने वाला है। टेन मंथ्स का टाइम है और मुझे ऐसा भी दिखता है टेन डेज़ में भी किसी की लाइफ में ये एंट्री होने वाली है और ये होकर ही रहेगी। आप भी अगर कोशिश करोगे ना, बोलोगे मुझे न्यू पर्सन नहीं चाहिए, तब भी आपकी लाइफ में ये न्यू पर्सन आके ही रहेगा, क्योंकि ये डिस्टाइंड है, आपके Soulmate है, ये डेस्टिनी में लिखा ही हुआ है। आप सिंगल तो नहीं रहने वाले हो, जो लोग भी सिंगल हैं। तो ये तो मैं आपको फाइनल कर देना चाहती हूँ कि यहाँ पे ऐसी एंट्री ज़रूर है। आप इनको क-, कोई पार्टी में भी मिल सकते हो, फ्रेंड्स के साथ कहीं जा रहे हो वहाँ पे भी आपकी मुलाकात इनके साथ होगी। ब्यूटीफुल एनर्जी है आपकी। देखिए इतनी अच्छी रीडिंग कर रही हूँ, इतने अच्छे मैसेजेस आ रहे हैं आपके लिए, तो लाइक मेरी वीडियो को ज़रूर करें। क्वीन ऑफ स्वॉर्ड्स यहाँ पे एक मुझे नज़र आता है, मुझे ऐसा नज़र आता है आपकी पर्सनैलिटी की बात करूँ, लविंग केयरिंग में तो है ही, लेकिन कभी-कभी आपका नेचर ऐसा भी हो सकता है कि उनको आ, आपको ना थोड़ा सा काइंड रहना पड़ेगा, क्योंकि जिस पर्सन से आप मिलने वाले वो बहुत काइंड है, सॉफ्ट स्पोकन है, तो आप थोड़ा गुस्से में ज़्यादा आ जाते हैं, कंट्रोलिंग नेचर है, तो उस चीज़ को आपको थोड़ा सा देखना होगा, क्योंकि यहाँ पे मुझे ऐसा भी नज़र आता है। और जब भी ये पर्सन आपकी लाइफ में आएंगे ना, मुझे उनकी लाइफ में मदर इश्यूज़ भी लगते हैं कि उनको उनकी मदर को मनाना पड़ेगा आपके लिए, ऐसा मुझे मैसेज नज़र आ रहा है। एक लेडी मुझे नज़र आती है। वाओ, बहुत अच्छे मैसेज आ रहे हैं। ये आपके डेफिनेटली Soulmate ही हैं। लॉन्ग डिस्टेंस मैंने ऑलरेडी बोल दिया है। और देखिए आपके पर्सन में ना मैं एक और क्वालिटी बताना चाहती हूँ जो आपके लिए अच्छी है या बुरी है, आप डिसाइड करेंगे। वो ये है कि ज़्यादा ना एक्सप्रेस ये अपनी फीलिंग्स नहीं कर पाएंगे आपके आगे। आपको आ, इनकी फीलिंग्स खुद समझनी होगी, क्योंकि जिस भी पर्सन के बारे में आप सोच के मेरी ये वीडियो देख रहे हैं उनका ख़ास अंदाज़ मुझे ये लगता है कि दिल में तो प्यार होगा, बट एक्सप्रेस थोड़ा कंजूसी से करेंगे आपके सामने, तो उस चीज़ को आपको समझना होगा। ठीक है, टाइम फ्रेम भी मैंने बता दिया है, ten days, ten ten months maximum. ठीक है, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा इस पर्सन को आपकी लाइफ में आने के लिए। ठीक है, और क्वालिटी देख लेते हैं आप दोनों के बीच में। बट देखिए आपको अपनी केयर सबसे पहले करनी है, क्योंकि हम कभी भी कब, किसी भी रिलेशन में जाते हैं ना तो हम अपने आप को भूल जाते हैं, तो वो गलती अब इस बार ना कीजिएगा, क्योंकि अपने आप को प्यार करना भी सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। आपको इस बार जब भी नए रिश्ते में जाएंगे तो अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट आपको हमेशा बना के रखनी है। ये मैसेज आ रहा है रोमांस एंजल से। ठीक है, you deserve love. आपकी गाइड, आपके यूनिवर्स यही कहना चाहते हैं कि आप लव डिज़र्व करते हैं। शायद आपने यही सवाल भी किया होगा मेरी रीडिंग देखने से पहले भी कि क्या आपकी लाइफ में कुछ अच्छा आएगा भी कि नहीं, आप डिज़र्व करते हैं कि नहीं, क्या सारी ज़िंदगी आपको हमेशा रिलेशनशिप में स्ट्रगल ही करना पड़ेगा? जी नहीं, आप लव डिज़र्व करते हैं, आप प्यार के काबिल हैं, तो आपको आपके जैसा ही पार्टनर ज़रूर मिलेगा। अब आप प्यार के लायक हो, यूनिवर्स आप मुझे यही मैसेज आपके लिए दे रहे हैं। ठीक है, काफ़ी अट्रैक्टिव रहोगे, आपकी केमिस्ट्री बहुत अच्छी रहेगी और बिल्कुल ये रिलेशन काफ़ी लॉन्ग टर्म तक आगे रहेगा, सक्सेसफुल होगा। ठीक है, ठीक है, बट आपको अपना एक्स को रिलीज़ करना है। अगर कोई भी ऐसा पर्सन है जिसकी यादों को, जिसने आपको चीट किया हो, धोखा दिया हो, आपको समझा नहीं है, अपने एक्स को रिलीज़ कर दीजिए। ये भी एक इम्पोर्टेंट मैसेज आ रहा है, तभी न्यू पर्सन की एंट्री आपकी लाइफ में होगी। अपनी एनर्जी को क्लियर करो, अपने रास्ते क्लियर करो। कभी-कभी हम दो लोगों में फंसे रहते हैं, तो वैसा ना हो, ठीक है। और देख लेती हूँ आप दोनों के रिलेशनशिप कैसे रहेंगे। मैं दूसरे कार्ड से चेक करती हूँ आप दोनों के रिलेशंस कैसे रहेंगे, और ज़्यादा डिटेल में हम चेक करते हैं। वाओ, आप ये पर्सन ना काफ़ी अट्रैक्टिव रहेंगे आपके लिए, मीन्स आप अट्रैक्टिव रहोगे उस पर्सन के लिए। अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा मुझे नज़र आता है और आप इनके लिए बहुत हैंडसम, बहुत ब्यूटीफुल हो, ऐसा रिलेशन मुझे नज़र आते हैं, ठीक है। और ये पर्सन सॉरी भी बोलेगा। खा मुझे ऐसा भी नज़र आता है कि आप शायद इस ऐसे किसी पर्सन से मिल चुके होंगे जो कभी सॉरी नहीं बोलता, बट ये पर्सन सॉरी बोलेंगे आपको जब भी गलती करेंगे, ऐसा मुझे मैसेज आ रहा है आपके लिए, ठीक है। द डिस्टॉर्टेड मास्कुलिन, कहीं ना कहीं देखिए उनको भी प्यार की ज़रूरत है। जो पर्सन भी आपके लाइफ में आने वाले हैं उनको भी खालीपन फील होता है, अकेलापन महसूस होता है, तो आप उनको कंप्लीट कर सकते हैं, वो आपको कंप्लीट कर सकते हैं और कंपेटिबिलिटी रहेगी। मैंने बोला ना ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग Soulmate कनेक्शन है, ये Soulmate कनेक्शन ही मुझे नज़र आता है आपके लिए, ठीक है। देखिए सेल्फ रिस्पेक्ट का मैसेज पहले भी आया था, आज भी अभी फिर से आ रहा है, तो आपको ज़रूर अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट बना के रखनी है इस रिलेशन में, ठीक है। अपने आप को प्यार करना कभी बंद मत कीजिएगा। ये जो मैसेज आज के लिए आ रहा है। होप गाइस आपकी ये मेरी रीडिंग अच्छी लगी है तो एक लाइक ज़रूर बनता है, शेयर कीजिए मेरे इस वीडियो को। मिलती हूँ मैं आपको एक नए वीडियो के साथ नेक्स्ट टॉपिक में, नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।